तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मटर से बनी ऐसी अनोखी टेस्टी और लाजवाब रेसिपी जो आपने आज से पहले कहीं नहीं देखी। ये रेसिपी जल्दी बनती है, फटाफट बनती है, लेकिन स्वाद इसका इतना लाजवाब है कि आप कभी भूल नहीं पाएंगी। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है एक कप फ्रेश मटर के दाने। इसमें डालेंगे हम पानी। पानी आप एक से डेढ़ कप डालेंगे। फिर डालेंगे दो छोटे टमाटर, अगर बड़ा है तो आप एक डालिए। लगभग तीन हमने डाली है लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च और एक छोटी प्याज हमने काट कर डाल दी है। साथ ही हमने दो से तीन लौंग, तीन से चार काली मिर्च और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है। अब इसकी लीड लगाकर हमें लगभग चार से पाँच विजल आने तक इसे पकाना है ताकि मटर, टमाटर, प्याज सारी चीज़ें गल जाए। तो चलिए अब जैसे इसमें चार से पाँच विजल आएंगी तो ये देखिए दोस्तों, टमाटर और जो भी चीज़ें हमने डाली थी वो अच्छे से पक चुकी है। अब इसे हमें मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, आसानी से अच्छे से मैश हो जाता है। तो इसमें टमाटर प्याज कहीं पर भी आपको दिखेगा नहीं, सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाती है। अब तड़के के लिए सिर्फ एक चम्मच तेल डालेंगे, आधा चम्मच जीरा, लगभग चार से पाँच करी पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा हम डालेंगे कसूरी मेथी, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इसे भून लेना है। इसमें हमें लाल मिर्च का पाउडर नहीं डालना है क्योंकि हम वो लास्ट में तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर इतनी चीज़ें हमें डालकर भूनना है और फिर इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया, इसे भी डालकर भून लेंगे, जिससे इसका जो फ्रेश खुशबू है ना वो बहुत अच्छी आती है इस सब्ज़ी में नहीं दाल में। अच्छे से भून लेने के बाद दोस्तों अब हमें जो हमने मटर को उबाल कर रखा है ना वो इसमें ऐड कर देना है। और दोस्तों झटपट बनने वाली मटर की ये नई रेसिपी बहुत ज़बरदस्त लगती है। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। दोस्तों अगर आपको इस दाल में ज़्यादा रिचनेस बढ़ानी हो तो आप इसमें घर की मलाई या क्रीम भी डाल सकते हैं। अच्छे से उबाल आने तक हमें इसे पकाना है। जैसे इसमें उबाल आएगा, अच्छे से ये पक जाएगी, तब हमें गैस की फ्लेम बंद करके इसे एक सर्विंग डिश में निकाल लेना है, क्योंकि अब इसके ऊपर हम बहुत ही जानदार शानदार तड़का लगाने वाले हैं, जिससे इस रेसिपी का स्वाद सौ गुना बढ़ जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये कितनी शानदार लग रही है। और तड़के के लिए दोस्तों हमें लेना है दो बड़े चम्मच देसी घी। इसमें हमने स्लाइस कट किया हुआ गार्लिक, जूलियन कट किया हुआ अदरक, साथ ही वन फोर टीस्पून ज़ीरा, दो सूखी लाल मिर्च और यहाँ पर मैंने छोटा एक टमाटर थोड़ा सा स्लाइस कट करके डाला है और इसे हमें थोड़ा सा भून लेना है। जैसे ये थोड़ा सा भून जाएगा, टमाटर हल्के सॉफ्ट हो जाएंगे ना, तब डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। तो कश्मीरी लाल मिर्च आपको आधा चम्मच लेना है और गैस बंद करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे इसका कलर भी निखर जाएगा और तड़का बहुत ही शानदार बनेगा। अब इस तड़के को डाल देना है दाल के ऊपर।
और अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारी मटर की दाल है ना, कितनी गजब की लगती है। थोड़ा सा हरा धनिया से इसे गार्निश कर लीजिए और इसे गर्मा गर्म रोटी, चपाती, नान, पराठे किसी के साथ भी खाएंगे ना, बहुत मज़ेदार लगती है। दोस्तों ये यूनिक रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, बना कर देखिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको पसंद आएगी। और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।